हालो फ्रेंट्स अब वेरी गुड मॉर्निंग तो आल जैसा कि देख पा रहे हैं आज इससे जो शुरू हो रहा है आपका डिली बाइट्स ऑफ वोकाविलरी और इसको हम रोज अपने सेशन में हम इंक्लूड कर रहे हैं और साथ ही में इसके साथ आप देखेंगे कि इसमें को हिंदी मीनिंग के साथ एक इग्जांपलरी कुछ ना कुछ सेंटेंस आपको एक्जांपल के लिए मिलेगा और साथ साथ हम ट्रिक्स और टिप्स को भी सीखेंगे जैसा कि रोज सीखते हैं ठीक है तो चले चलते हैं जरा समझते हैं क्या क्या वर्ड्स हैं आज के उसको और समझेंगे जरा जैसे आज का हमारा जो पहला टर्म है जो पहला वर्ड है तो साबोटेज का मतलब क्या होता है किसी भी तरह का क्या करना तोड़ फोड करना या फिर उसको हम कह सकते हैं वेंडिलाइस करना वेंडिलाइस करने का मतलब होता है कि पूरी तरह से तहस नहस क कर देना राइट जैसा कि इसमें आप देख पा रहा है एक वर्ड लिया गया है that is what the Indian Army sabotaged the armed vehicle of the Chinese army right तो यहां पर अगर देखें इस sabotage का मतलब क्या हुआ है sabotage का sense क्या बना sabotage का sense बना क्या कि तोड़ फोड किया उसको बिल्कुल testness कर दिया उसको इंडियन आर्मी के लोगों ने राइट या इंडियन आर्मी ने तो हम उसको sabotaging बोलते हैं या फिर हम कहते हैं उसको क्या करना तोड़ फोड करना उसकी राइट तो समझ गया होंगे इस term को आगे चलते हैं next देखते हैं जड़ा ध्यान देने वाला point यह है यहां पर कि हम सभी जो भी words ले रहा है हैं यह सभी हिंदू यानि कि दहिंदू जो न्यूस्पेपर हैं उससे लिए जा रहे हैं और हम इसको क्या करेंगे डेली बिशिस पर लर्न करेंगे चीजों को ठीक है जैसे यहां पर देखें आगला टर्म लिया गया है क्या epidemic तो epidemic का मतलब क्या है outbreak outbreak का मतलब क्या होता है outbreak का sense क्या होता है कि कि किसी भी एक area में किसी चीज का अचानक किसी बिमारी का especially फैलना तो अभी काफी चर्चा में रहा है एक किसी particular area में करोना फैला उसके बाद वो क्या हो गया world level पर चला गया मतलब हम internationally उसको देख पाने तो यह एक बड़े area में फैल गया तो हमने इसको क्या नाम दे दिया that is what pandemic तो हमने इसको क्या नाम दे दिया that is pandemic तो pandemic मतलब एक है उसी तरह का term मतलब की epidemic जैसा ही है लेकिन in fact जो pandemic है pandemic एक बड़े बहुत बड़े level पर हम बात करेंगे तो pandemic कहा जा सकता है otherwise that is what epidemic या तो हम उसको क्या कहेंगे epidemic कहेंगे या फिर pandemic लेकिन difference मैंने आपको समझा दिया है outbreak of any communicable disease especially मतलब communicable जो disease होती है उसी को आप epidemic कह सकते है हर तरह की disease के फैलने को आप epidemic नहीं कहेंगे ठीक है तो समझ गया होंगे point को और यह सब यह अभी आपके हिंदू के ही लिए गया word है दा हिंदू के आगे देखें धान दे mutation, mutation मतलब क्या होता है किसी भी तरह का change या transformation हिंदी मिनिंग इसलिए नहीं लिखा हुआ इसमें क्योंकि यह बहुत ही आसान सा word है change का मतलब बदलाओ परिवर्तन राइट तो अब देखें किस तरह से changes की बात आप करते हैं जैसे the doctors have seen a mutation in the genes of what? coronavirus मतलब किसी भी एक जीन के अंदर या फिर एक जो internal कोई changes आते हैं उसी case में आप mutation का इस्तिमाल करते हैं हर जगे पर आप mutation नहीं कह सकते हैं तो एक sentence भी आपको मिला हुआ है proper कि आप उसको कैसे देख रहे हैं राइट जैसे the doctors have seen a mutation in the genes of what? coronavirus के genes में अब कोई changes अब देखे जा रहे हैं जैसे कि वो transformation करता रह रहा है लक्षन बदलते जा रहे हैं तो वो किस वज़े से हो रहा है that is what? promulgate करने का मतलब होता है announcement ठीक है इसके लिए एक और टॉम में आपको दे देता हूँ that is what? जैसे हम कहते है proclamation राइट क्या होता है proclamation भी क्या है same घोशना करना या फिर क्या करना किस जीस का announcement करना राइट तो समझ गयोंगे point को जैसे कहता है when the budget was brought many tax benefits were promulgated मतलब उसकी घोशना की गए राइट मतलब उसको announce किया गया तो यहाँ पर promulgation का मतलब क्या है क्या है इसका मतलब गोशना करना है सबसे पहली चीज क्लास यह समझेगा जितने भी learners हैं या जो इस channel पर regular जुड़े हुए हैं उनको मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि आप daily basis practice मत छोड़िए आपका daily basis पर कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ learn करते रहना है आपको and जब फिर वो collectively एक जो effort होगा आपका वो काम आता है exam में ठीक है तो इसको accommodate होने दें और accommodate होने के बाद यह सब जो vocabulary है यह आपके काम आती है finally आती है जब आप exam में बैठते हैं ठीक है चलिए जब भी आप अगर आपको videos अच्छी लग रही है और जब भी आप इनको watch कर रह है inundation inundation is basically flood ठीक है basically flood अब यहां पर ध्यान दें इसका जो मतलब होता है वह बार से होता है अब देखे दो एक तो literal जो बार पानी से आ जाती है राइट जैसे यहां पर एक sentence लिया हुआ है हमने the dam saved the area मतलब डाम ने उस area को save किया किससे from inundation यानि वह obvious बात है वह किसी से save क किया गया है तो ठीक है इस sentence से समझ में आ गया होगा कि inundation का मतलब किसी से होता है तो that is बार ठीक है समझ गया हों के point और जो अगला यहीं पर एक और टर्म दिया वह देखे डिल्यूज जैसे अभी like this is a rainy season going on right तो इस rainy season के अंदर डिल्यूज बहुत सारी जगे पर आप दे का कहते हैं उसे ही हम डिल्यूज कहा देते हैं तो समझ गयोंगे point डिल्यूज जो है वो बिल्कुल पानी का ही flood है direct लेकिन inundation में कुछ चीज़ें और आती हैं जिसको कि आपको देखना जरूरी है जैसे यहां पर दिया हुआ है inundation of what क्या कहता है inundation of tourists can be seen at the Taj मतलब ताज quantity किसी चीज का होना आना तो उस case में भी आप inundation use कर लेते हैं ठीक है सिर्फ आप इसको बाढ़ यानि जो पानी वाली आती है उसी में नहीं बल्कि इस sense में भी इस्तेमाल कर लेते हैं right तो समझ गयोंगे point को कि क्या है चली चलते हैं आगले word पर देखते हैं जरूरी तो द आएंगे उसके अंदर हम लोग बहुत सारे और words को discuss करेंगे ठीक है लेकिन बने रही है साथ में जिसे कि क्या हो जिसे कि क्या हो कि हम और सभी जो रोज के जो डेली बैस पर जो words आ रहे हैं उसको हम discuss कर पाएं थैंक्यू थैंक्स फर लिसनिंग